हेलो दोस्तों, बी आर साउंड में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज हम रिव्यू करने वाले हैं nx audio के mt1601 और इस वीडियो में बैक पैनल सेटिंग और इस एम्पली के लिए कौन सा स्पीकर सही रहेगा आज इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। तो समय नहीं लेते हुए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अभी हम आते हैं amplifier के फ्रंट पैनल के ऊपर। सबसे पहले amplifier का मॉडल नंबर लिखा हुआ है mt1601। दोस्तों ये amplifier डुअल चैनल होने के चलते पर चैनल आपको एक एक वॉल्यूम का नॉब देखने को मिल जाएगा। तो इंडिकेशन के लिए दोस्तों पर चैनल ये amplifier चार चार एलईडी लाइट यूज़ करता है। तो सबसे पहले ऊपर वाला है इंडिकेशन लाइट में, पहले है प्रोटेक्शन, दूसरा है लिमिटर, तीसरा है सिग्नल और चौथा है पावर। तो दोस्तों इस amplifier में फ्रंट में आपको ऑफ ऑन स्विच भी देखने को मिलेंगे। और दोस्तों इस amplifier में ख़ास तो यही है कि ये फ्रंट पैनल में बी आई एस मार्क आपको देखने को मिलेंगे। मतलब दोस्तों यही है कि ये amplifier इंडियन स्टैंडर्ड के हिसाब से खरा उतरा है, तो इसलिए क्या है उसको बी आई एस मार्क मिला हुआ है। तो दोस्तों इस amplifier में टोटल चार फैन यूज़ किया हुआ है, लेकिन अभी फ्रंट में आपको दो फैन देखने को मिलेंगे। तो अभी हम चलते हैं बैक साइड की तरफ। दोस्तों अभी हम आ जाते हैं इस amplifier के बैक पैनल के ऊपर। बैक पैनल आपको क्या क्या देखने को मिलेंगे। पहले तो दोस्तों इसमें क्या है, दो बड़े फैन देखने को मिलेंगे पीछे की तरफ और चार टर्मिनल। उसके बाद इस एम्पली का आउटपुट क्या है, दो स्पीकर सॉकेट आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद एक्सएलआर का दो इनपुट, ए चैनल के लिए एक, बी चैनल के लिए एक, और इसके साथ क्या टी आर एस भी आप लिंकअप भी कर सकते हैं और इनपुट भी कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अभी हम आ जाते हैं इनबिल्ट क्रॉसओवर के ऊपर। तो सबसे पहले ऊपर है लिमिटर है दोस्तों, नंबर दो पे सेंसिटिविटी, नंबर तीसरे पे है ऑपरेशन मोड, नंबर चौथा पे है फिल्टर, और नंबर पाँचवा पे है लो कट, और नंबर छः पे है लो फ्रिक्वेंसी इनहेंस, और नंबर सात पे है ग्राउंडिंग दोस्तों। तो दोस्तों अभी हम चलते हैं इस amplifier की इनबिल्ट क्रॉसओवर सेटिंग के ऊपर। दोस्तों इस एम्पली के इनबिल्ट क्रॉसओवर सेटिंग के ऊपर अभी हम चलते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों लिमिटर, लिमिटर आपको कब ऑन करना चाहिए, जब इस एम्पली के साथ आप टॉप चलाते हो दोस्तों क्या लिमिटर ऑन करना चाहिए। और यदि बेस चलाते हो दोस्तों क्या है, यदि बेस मान लो इस एम्पली में आप पंद्रह सौ वाट क्या एट ओम्स दे रहा है तो दोस्तों क्या चौदह सौ वाट तक देने पर क्या है आप इसको ऑफ पे बेशक चलाओ, कोई दिक्कत नहीं पड़ेगा, ठीक है। लेकिन क्या है यदि हाँ उसका कोई जैसे कि मान के चलो कि आठ सौ वाट का बेस यदि बेस चला रहे हो दोस्तों क्या उसमें आपका हेडरूम बहुत ज़्यादा हो जाता है, उसमें क्या है आपको बेशक लिमिटर ऑन कर दो ताकि आपको पता चलेगा। लिमिटर का मतलब दोस्तों वही है कि आप पहले बात तो वो कुछ कट करता है, फिर ओवर ड्राइव होने पर क्या है आपको आगे इंडिकेशन भी करेगा कि भाई आपका स्पीकर ओवर ड्राइव हो रहा है, ठीक है दोस्तों, इसके लिए दिया हुआ है। तो इसको क्या है आपको कहाँ ऑन करना है कहाँ ऑफ करना है दोस्तों आपको पता होना चाहिए। लेकिन हाँ टॉप चलाते हो तो टॉप के लिए ज़रूर इसको ऑन करना चाहिए। तो अभी हम आ जाते हैं दोस्तों सेंसिटिविटी के ऊपर। दोस्तों आपको सेंसिटिविटी मतलब उस पर सेट करना चाहिए। कम वॉल्यूम पे भी आपको अच्छा खासा साउंड मिल जाए दोस्तों, उसके लिए क्या है आपको 0.77 वोल्ट पे आपको सेट करना पड़ेंगे। तो दोस्तों ये तो हो गया सेंसिटिविटी। अभी हम आते हैं ऑपरेशन मोड। दोस्तों ऑपरेशन मोड पे आपको कहाँ सेट करना चाहिए, यदि आप एक इनपुट पे दो चैनल चलाना चाहते हैं तो आपको पैरेलल में देना पड़ेगा, और दो इनपुट आपको मिल रहा है, दो इनपुट के दो इनपुट आपको चैनल में देना है तो दोस्तों आपको उसके लिए स्टीरियो पे देना पड़ेगा। तो ब्रिज तो सबको पता है दोस्तों क्या है, दो आउटपुट के दो चैनल को मिला के एक मर्ज करने पर उसको ब्रिज मोड कहा जाता है। तो उसके लिए आपको देने पर ही अब आपको ब्रिज का ऑप्शन चला सकते हैं। तो हम आ जाते हैं दोस्तों फिल्टर के ऊपर। तो दोस्तों ये फिल्टर क्या काम करता है, कैसे किस पे सेट करना चाहिए, इसमें लिखा हुआ है लो पास है, बाईपास है और हाई पास है। तो दोस्तों ये जो अपना फिल्टर के ऊपर क्या है, मैंने बहुत देखा यूट्यूब के ऊपर, तो ऊपर से ये अपना nx audio MT1601 के ऊपर मैं बता रहा हूँ, इसके ऊपर आप कभी भी सर्च करो तो यूट्यूबर आप बहुत मिलेंगे इसके ऊपर। लेकिन हाँ ये नहीं बोलूँगा कि सब के सब नहीं है दोस्तों, कुछ यूट्यूबर क्या है, आ, मैंने कम से कम 10-12 यूट्यूब देखा है, उसके ऊपर क्या है दोस्तों एक और दो यूट्यूबर है जो सही बताते हैं, ठीक है, एक नहीं दो तीन यूट्यूबर है जो सही बताते हैं। तो उस पर क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए दोस्तों अभी हम बताते हैं उसके ऊपर किस मोड पे करना चाहिए यदि आप बेस चलाते हो तो। दोस्तों देखो यदि आपके पास एक्टिव क्रॉसओवर है, ठीक है, एक्टिव क्रॉसओवर है तो दोस्तों यदि उसके ऊपर आप लो मतलब देख के इसके ऊपर आप बेस बजा रहे हो तो दोस्तों उसके लिए अच्छा खासा आपको साउंड चाहिए, तो उसके लिए आपको बाईपास पे करना पड़ेगा, ठीक है। यूट्यूब में तो दोस्तों ऐसे भी बोलते हैं कि आप बाईपास में करोगे तो उसमें क्या है गाना मिल जाता है और बेस मिल जाएगा दोस्तों, ऐसे बोलते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यदि आपने क्रॉसओवर को सही से सेटिंग किया हुआ है, उसमें आप बेस के लिए लो दिया हुआ है तो दोस्तों उसमें आपको गाना नहीं मिलेगा। तो पता नहीं वो लोग कैसे क्रॉसओवर सेटिंग करते हैं, मुझे नहीं पता है। लेकिन हाँ यदि आप लोगों ने सस्ते सस्ता क्रॉसओवर क्यों ना हो दोस्तों, उसमें आप लो पे सेट कर दिया है तो गाना ओनली फॉर टेन या ट्वेंटी परसेंट ही मिलेंगे उस लाइन में से, ठीक है। यदि आपको फिर आपने उसमें से लो मिल गया, फिर आपने फिर उसके साथ फिर आपने लो पास कर दिया दोस्तों, आपका amplifier उतना नहीं बजेगा जितना बजना चाहिए। तो इसलिए एक्टिव क्रॉसओवर के साथ है तो बाईपास यूज़ करो, एक्टिव क्रॉसओवर के साथ नहीं है तो लो पास यूज़ करो। और यदि आप इसको इसके साथ विदाउट मतलब बगैर एक्टिव क्रॉसओवर के आपको लाइन चलाना है तो दोस्तों इसके लिए आपको आ, क्या बोलते हैं हाई पास यूज़ करो। यदि आपको नॉर्मल टॉप चलाना है विदाउट उसके क्रॉसओवर के तो दोस्तों क्या है उसके लिए आपको टॉप चलाने के लिए विदाउट क्रॉसओवर हो या अपना क्रॉसओवर के साथ हो तो उसके लिए क्या है दोस्तों आपको बाईपास पे चलाना पड़ेंगे। तो दोस्तों ये हो गया फिल्टरेशन के ऊपर। अभी हम चलते हैं लो कट के ऊपर। लो कट आप किस कंडीशन पे ऑन करना चाहिए, तो दोस्तों मेरे हिसाब से कहा जाए तो लो कट तो हमेशा ही ऑन रखना चाहिए।
क्योंकि लिखा हुआ है कि थर्टी हर्ट्ज से नीचे को कट करेगा। दोस्तों कोई भी speaker या एम्पली आप ना, मतलब कोई भी speaker दोस्तों आप खरीदोगे, अच्छा से अच्छा क्वालिटी का खरीदो या महंगा से महंगा speaker खरीदो या लो अपना जो हैवी से हैवी दोस्तों speaker खरीदो, उसमें दोस्तों क्या है तीस से नीचे लो फ्रीक्वेंसी नहीं होता है, थर्टी फाइव शुरू होता है, थर्टी तक होता है दोस्तों। यदि आपको उसका फ्रीक्वेंसी जब इतना नीचे डीपली तक जाने का क्षमता नहीं है तो दोस्तों उसको आप ऑफ करोगे तो आप speaker जलने का बहुत चांस ज़्यादा रहेगा। इसलिए मेरे हिसाब से इस लो कट फ्रीक्वेंसी को हमेशा ऑन पे ही रखना चाहिए। दोस्तों मेरे हिसाब से आप लोगों को समझ में आ गया होगा जो मैं क्या बोलने चाह रहा हूँ, ठीक है। तो अभी हम आ जाते हैं लो फ्रीक्वेंसी इनहेंस के ऊपर। तो दोस्तों इसके ऊपर किस मोड पे टॉप चलाने पर, बेस चलाने पर इसको क्या रखना चाहिए दोस्तों अभी हम बताने वाले हैं। यदि आप टॉप चलाते हो, ठीक है, यदि आप टॉप चलाते हो चाहे क्रॉस कवर के साथ हो या विदाउट क्रॉस कवर के साथ हो, तो उस टाइम आपको लो इनहेंस को ऑफ करके रखना चाहिए। यदि आप बेस चलाते हो तो दोस्तों क्या है, इनहेंस को ऑन कर देना चाहिए। तो नीचे आ गया अभी ग्राउंडिंग के ऊपर। दोस्तों ग्राउंडिंग को सबको पता ही है, ये माइनस अर्थिंग को क्या है पूरा सेटअप के साथ कनेक्ट करता है और कट करता है, बस उतना ही काम है ग्राउंडिंग के ऊपर। तो दोस्तों मेरा ये हो गया है अपना बैक पैनल सेटिंग के ऊपर। अभी हम चलते हैं इस amplifier की स्पेसिफिकेशन के ऊपर। दोस्तों इस amplifier में एट ओम्स आउटपुट है सत्रह सौ वाट और फोर ओम्स आउटपुट है बाईस सौ पचास वाट और टू ओम्स आउटपुट है तीन हज़ार वाट। और दोस्तों इसका ब्रिज में फोर ओम्स आउटपुट है बावन सौ बोले तो पाँच हज़ार दो सौ वाट। उसके बाद एट ओम्स में आता है बयालीस सौ वाट, ठीक है। तो दोस्तों इसका क्या है, इस amplifier में APS circuit board use किया हुआ है ताकि ये कम कंजम्पशन में भी अच्छा से अच्छा आउटपुट दे सके। और इस amplifier का नॉइज रेशियो है वन जीरो सिक्स बोले तो एक सौ तीन डी बी है। उसका डैम्पिंग दोस्तों थाउजेंड है और ये क्लास एस क्लास है। और दोस्तों इसका वेट तो बहुत ज़्यादा है, इसका वेट है फोर्टी सेवन के जी। दोस्तों ये हो गया इसका स्पेसिफिकेशन। और अभी हम चलते हैं इस amplifier में टॉप के लिए कौन सा speaker यूज़ करना चाहिए, फोर ओम्स में, एट ओम्स में, और बेस के लिए कौन सा यूज़ करना चाहिए। तो दोस्तों अभी हम इसके ऊपर डिस्कस करेंगे। दोस्तों अब इस amplifier के लिए टॉप के लिए और बेस के लिए कौन सा speaker सही रहेगा दोस्तों। यदि पहले तो हम चलते हैं टॉप के ऊपर। यदि आप फोर ओम्स में इसको रन करते हो तो दोस्तों इसके लिए आपका एरोन्स का speaker सबसे बेस्ट ऑप्शन रहने वाला है, क्योंकि एरोन्स का speaker का मॉडल नंबर है पंद्रह बी एम बारह सौ। दोस्तों ये एस पावर में आता है और कन्वर्ट करने पर आर एम एस में निकल जाता है nine two three R M S, ठीक है। और फिर ये हो गया दोस्तों फोर ओम्स में। अभी हम आते हैं टू ओम्स में कौन सा speaker इस, इस amplifier के लिए बेस्ट रहेगा। तो दोस्तों टू ओम्स के लिए है पी ऑडियो का triple two six B three model number है और इसका एस पावर में आता है 800 वाट। और फिर इसको भी कन्वर्ट करने पर आरएमएस में तो दोस्तों ये 615 वाट आरएमएस में निकल आ जाता है। तो दोस्तों ये तो हो गया है टॉप के speaker के ऊपर। अभी हम चलते हैं बेस के speaker के ऊपर। तो बेस के लिए कौन सा speaker, कौन सा speaker सही रहेगा। तो सबसे पहले तो दोस्तों इसका आता है पी ऑडियो का जी एस टी अठारह पंद्रह सौ। दोस्तों ये एस पावर में पंद्रह सौ में आता है। इसको कन्वर्ट करने पर एक हज़ार एक सौ तिरपन का आरएमएस में निकल जाता है दोस्तों, ठीक है। तो अभी हम फिर आते हैं नेक्स्ट पे। ये speaker है दोस्तों अपना आहूजा का है, मॉडल नंबर है एल अठारह एस डब्ल्यू थाउजेंड। तो दोस्तों ये थाउजेंड वाट का आता है आरएमएस में। एस से आरएमएस से कैसे कन्वर्ट करें, जैसे कि मान लो जी दोस्तों ये जो है पंद्रह वी एम बारह सौ जो है ये बारह सौ एस में आता है, तो उसको आपको भाग करना है। बारह सौ वाट को भाग करने के लिए आपको वन पॉइंट थ्री जीरो से भाग करने पर निकल के आ जाता है, वो जो निकलता है दोस्तों वही आरएमएस है। तो दोस्तों मेरा वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। आप लोगों को इस वीडियो को अच्छा लगे तो दोस्तों लाइक कर देना, इस तरह के वीडियो देखते रहना है तो चैनल दोस्तों सब्सक्राइब करना पड़ेगा। दोस्तों आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए thank you, धन्यवाद, जय हिंद दोस्तों।